आज की इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगा कि MX Player की Watch History को कैसे डिलीट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हैं कि MX Player की Watch History किस तरह से डिलीट करते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। फ्रेंड्स क्या होता है कि जब भी हम कभी अपना MX Player में किसी भी वीडियो को देखते हैं और वो जो है हमारा Watch History में सेव हो जाता है। जब भी हमारा फ्रेंड दोस्त यार हमारा मोबाइल लेता है तो वो जो MX Player को चेक करता है तो उसको पता चल जाता है कि मैंने क्या-क्या वीडियो देखी है। तो दोस्तों MX Player की Watch History को डिलीट करने के लिए आपको जो है MX Player को ओपन करना है और ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आपको दो ऑप्शन आएंगे। यहाँ पर नीचे जहाँ पर गेम लिखा हुआ है यहाँ पर आपको मी का ऑप्शन आएंगे, या तो आप यहाँ पर जैसे ऊपर में थ्री डॉट्स है, थ्री लाइन्स है, तो आपको इस थ्री लाइन्स पर क्लिक करना होगा और इसके बाद फ्रेंड्स आपको इस तरह करके नीचे आना है। नीचे फ्रेंड्स यहाँ पर आपको Watch History का ऑप्शन है। आप जैसे Watch History पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपके द्वारा सर्च किए गए सारे वीडियो यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक है। तो मैंने ये वीडियो को सर्च किया था। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ से आप एक एक करके डिलीट करना चाहते हो या सभी को डिलीट करना चाहते हो आप यहाँ से कर सकते हो। जैसे यहाँ पर डिलीट वाले ऑप्शन पर क्लिक किया ऊपर में तो यहाँ पर दोस्तों सभी में जो है एक बॉक्स आ गया है। आप जिस जिस वीडियो को यहाँ से डिलीट करना चाहते हो उस तरह से टिक मार्क कर देना है, ठीक है। अगर आप सभी वीडियो को डिलीट करना चाहते हो तो यहाँ पर सेलेक्ट ऑल पर क्लिक करना नीचे और ये जो सभी सेलेक्ट हो जाएंगे। और इसके बाद फ्रेंड्स सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे यहाँ पर डिलीट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपका Watch History पूरा खाली हो जाएंगे। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि मैं यहाँ पर मोबाइल से रिलेटेड तमाम तरह की जानकारियाँ शेयर करते रहता हूँ। धन्यवाद दोस्तों।